हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू सक्सिस्वंद्र यह वीडियो महत्पूर जो आपके 30 कोशन्स हैं इन्वाइमेंट से सम्मंदित हैं तो आप इस वीडियो को पूरा लास कर जरूर देखिएगा चुकि यह वीडियो आपके यूपी टैट के लिए बहुत ही हैलफुल थाबित तो इसका आंसर आपको बताना है कि इकोलोजी शब्द का प्रियोग सर्विप्थम किस ने किया था चार ओक्षन है आपके रेटर, हेकल, ओडम या उप्रोव के सभी ने तो इसका सब्षन से बिलकुल जो सटी का आंसर है वो कौसा होगा यह आपको बताना है तो पारिस्थ की शब्द का प्रियोग सर्विप्थर से पहले किया था रेटर ने अगला कोश्चन है जैवका फार से ने की आपको इसकाए जो दूसरों से प्रिभावित पर किपाव डालते हैं या उप्रोखशबी कारक जो बायोतिक फैक्टर होते हैं वह क्या है तो देखेबिक कारक होते हैं वह होते हैं सबी सजीव जो दूसरों को प्रभावित करते हैं तो इस तरह चांशल भॉप्शन भी भोजन इस्थान तथा प्रकास के लिए सबसे अधिक प्रतिश परदा होती है कौनसा ओप्शन सही होगा एक इस्थान की निकट संबंद की जातियों में विवे नावास की निकट संबंद की जातियों में एक इस्थान पर उगी दूर संबंद की जातियों में या झातियु में दिभीन सालो के दूर के संबंध की है तो कॉशन नमर ठड के लिए जो प्रकास के लिए शब्षह अधिक जो कंप्पीशन होता है प्रतिस परदा होती है वह होता है एक सर्वन की निकट के संबंध की जातियु में इझानिस अ prede नेक्स्ट कोशन देखिए चट्टानों के बड़े टुकडों के तूट तूट कर सूच्व कड़ों में परिवर्थित होने को कहते हैं क्या कहते हैं अप्छा मन अपर्दन खंशरन या उप्रोफ्त में से कोई नहीं तो जो बड़ी-बड़ी चट्टाने होती हैं देखिए य नेक्स्ट प्रस्ट देखिए चड़ने वाले जन्तू बड़श्पती का प्रकार बदल देते हैं पर परागर द्वारा अन्पौधों के बीजों को लाकर वर्णात्मक चराई द्वारा या उप्रोफ्त में से कोई नहीं तो जो चड़ने वाले जन्तू होते हैं वो बड़ बड़श्पती को बड़ल देते हैं चराई द्वारा सेलेक्टिव और टेन मतलब कि चरकर के वो बड़श्पती को बड़ल देते हैं अगला प्रेश्ट यह कोशन आपका आच चुका है अगला प्रेश्ट देखिए एक पौधे अथ्वा उसकी जाती के पौधों के वाता स्वा पारिश्थित्की सम पारिश्थित्की पारिश्थित्की तंत्र पारिश्थित्की या जीन पारिश्थित्की तो इस कोशन के लिए जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए स्वा पारिश्थित्की अगला प्रेश्ण है प्रसिजी की आकरती से सम्मंदित पारिश् अगला प्रश्चित की तंत्र की सरप्रथम विचारधारा दी थी इपी ओडम ने एजी टॉंसले ने ए आर निश्रा ने या परकिंजे ने तो इसका जो सही आंसर होगा एजी टॉंसले अगला प्रश्चित की तंत्र ध्यान दीजेगा इको सिस्टम की जो विचारधारा सरप्रथम दी थी वो दी थी टॉंसले ने अगला प्रश्चित देखें खाद श्रंकला में मनुष उत्पादक है उत्पादक है अब घटक है या उत्परोक्त में से कोई नहीं तो खाद श्रंकला में जो पूर्चेल होती है उसमें मनुष एक उत्पादक है अगला प्रश्चित हरे फौधे प्रकती में उस्पादक हैं उस्पादक हैं या उप्रुप्त में से कोई नहीं तो हरे पौधे प्रकती में उस्पादक हैं अगला प्रश्न खाव शंगला प्रारम होती है प्रात्मे को भोकता से जुतिय को भोकता से अब घटक से या उस्पादक से तो जो food chain system है वो शुरू होता है आपका उस पादक से फिर होता है प्रात्मे को भोगता फिर होता है जुस्तियक भोगता फिर होता है अगला भर्षन देखिए जली वातावरण में सूच में जीवों को क्या कहते हैं परजीवी प्लवक मतोप जीवी ये सहजीवी तो जली वातावरण में सूच में जीवों को कहते हैं ऑप्शन दी इजर राइट आंसर प्लवक अगला प्रशन वन पारिसितिक तंत्र में संख्या का पिरामिड होता है कैसा होता है उल्टा होता है, सीधा होता है, उल्टा तथा सीधा होता है या उपरुक में से कोई नहीं तो सही आंसर होगा इसका, option B, सीधा वन पारिशित की तंत्र में संख्या का पिरामिड जो होता है, वो सीधा होता है अगला प्रशन देखें उर्जा का पिरामिड सद्याव कैसा होता है, सीधा होता है, उल्टा होता है, नहीं बनेगा या अनिश्चित बनेगा तो उर्जा का पिरामिड सद्याव सीधा होता है अगला प्रिशन है जली पारिस्टिक तंत्र या किसी अन्पारिस्टिक तंत्र के लिए अंतिम उर्जा का स्रोथ है ATP, ADP, चूर का प्रकाश या DNA तो जली पारिस्टिक तंत्र या किसी अन्पारिस्टिक तंत्र के लिए अंतिम उर्जा का स्रोथ होता है चूर का प्रकाश अगला प्रिश्न घास के मैदान की खाद गड़ी में सरबोच में उपभोगता है साकाहारी, माशाहारी, शाकाहारी तथा माशाहारी या उपरोक्त में से कोई नहीं घास के मैदान में खाद गड़ी में सरबोच में उपभोगता है तो बताईए इसका आंसर कौन सा सही होगा माचाहारी अगला प्रशन है घास के मैदान में जीवभार का पिरामिल होता है सीधा, उल्टा, उल्टा तथा सीधा दोनों या उप्रोक्त में से कोई नहीं तो जीवभार का पिरामिल होता है सीधा अगला प्रश्ण देखिए आप लोग भी इसमें आंसर दीजिए क्योंकि अच्छा होगा कि आप लोग भी आंसर देंगे अगला प्रश्ण कोर्शन नमबर 18 नेम लिखित में से कौन सा प्राथमिक या मूल उत्पादक है चूहे सेर घास या सांप यह मूल उत्पादक होते है कि मूल उत्पादक होते हैं आपस्ण देखिए यह मंदल में हैं से कारवंड़ा याकस है निकाल दी जाये तो कर्वंदायेक्सथा निगшееं तो कॉंसे जिव प्रभावित होंगे अरक्राइब्क निकाल दितले तो कॉनसे जिव प्रिभावित होंगे उस्यूसम्डा को भोगता करकूद ब pross्सक्राइब चुछाए निकालता पर्षीजन को निकालते हैं सबसे रहादा इफेक्ट इन में ही पड़ेगा अगला प्रश्न कोशन नमबर 20 नीम लिखित में से किन में खाद श्रंखला पाई जाती है समुद्र में तलाब में वनों में या उपरोक्त सभी में वो जो खाजव श्रंख़ला होती हैं वो समुद्र में भी पाय जाती है तलाब मे भी पाय जाती बनों को ना है है क्रम है घास तिद्डे सर्फ मेढवाज भाज तिद्डे मेढव सर्फबाज घास मेढव सर्फबाज तो देखिए सबसे पहले तो आप यह सबसे पहले तो वह ऑप्शन कार दीजिए जो बिल्कुल भी नहीं हो सकता अब इन जो आपके कोश्चंस हैं इन में से कौन सा ऑप्शन सही होगा तो देखिए पुतपादक होता है घास फिर तिद्डा घास काता है मेढ़क को खाता है सर्फ मेढ़क को खा जाता है और बाद जो होता है वो शर्फ को खा जाता है अब देखिए सर्फ मेढ़क को नहीं खाता है जो मेढ़क है वो शर्फ को नहीं खाता है ठीक है मेढ़क शर्फ को नहीं गल्वध शंक्ला में सरवादिक शंक्या में होते हैं प्राथ्मिक उत्पादक उत्यप उत्पादक उसका जो सही आंसर होगा वोगा ऑउच्छन अगला प्रश्ण पारिशिदिक तंत्र में शौर उर्जा का संवर्चण करते हैं उस्पादक, उभोकता, अबधर्टन, करता या ये सब ही तो सही आंसार होगा जो शौर उर्जा का संवर्चण करते हैं वो होते हैं उस्पादक मनला हरे कौद है अगला प्रश्न है खाद शंकला में भेडिया खर्गोष को खाता है तता खर्गोष गास को खाता है तो भेडिये का पोशक इस्तर कौन सा होगा तो अब ये दूतियक उभ्भोगता होगा दूतियक उभ्भोगता ठीक है नेक्स्ट कोश्चन नीम्न लिखित में कौन सा प्रात्मिक माशाहारी है प्रात्मिक माशाहारी पूछा है तो बताईएगा कि प्रात्मिक माशाहारी कौन है प्रात्मिक माशाहारी तो इसका जो सही आंसर होगा ये होगा मेधक अगला कोशन है पारिस्टिक तंत्र के दो भाग पादा पॉर्जन्तु भाश और पेड जैवी और अजैवी रोक्त में से कोई नहीं तो जो पारिस्टिक तंत्र होता है उसके दो भाग होते हैं कौन होता है एक होता है जैवी और दूसरा होता है अजैवी जैवी में आपके पेड़, पौध है, जीव, जनतु आते हैं, अजयवी में आपके खने जाते हैं और बिटामिल्स आते हैं ये सारी चीज़ें आपके अजयवी में आते हैं अगला प्रस्ट देखिए पारिस्टिक तंत्र में निरंतर आवशकता होती है, जल की, वायू की, उर्जा की या नीम लिखित में से किशी की भी नहीं तो पारिस्टिक तंत्र में निरंतर जरुवत होती है, उर्जा की अगला प्रस्ट देखिए नीम लिखित में से कौन से खाद शंकला सही है अब घटक तो अब घटक तो सबसे लास्ट में आते हैं तो यह तो बिल्कुल गलत हो जाएगी उप्भोगता भी बार में आते हैं अब उत्पादक इन दो में से हो सकता है तो अभी अब घटक सबसे लास्ट में आता है तो यह भी गलत होगा तो सही आंसर होगा उत्पादक उभ्वोकता और अवगटक तो आप्शन सी इसका सई आंसर है। अगला प्रश्ण है। दुतियों उत्पादक होते हैं पौधों को, जन्तूओं को, पौदे चता जन्तूओं को या कोई नहीं। दुतियों उत्पादक कहते हैं जन्तूओं को। अगला ब्रश्न है जैविक शंतुलन पाया जाता है उत्पादक तता उप्भोकताओं के बीच उत्पादक वा अब घटकों के बीच उत्पादक उप्भोकता तता अब घटकों के बीच या केवल उत्पादकों के बीच तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option A जैविक शंतुलन पाया जाता है उत्पादक वा उपभोगताओं के बीच तो option A is correct answer तो friends ये 30 questions हैं इनमें से आपने कितने आपकी सही से आप score में जरूर बताइएगा और आप लोग हमारे live session को जरूर जोइन करें जिससे आप लोग live answer कर पाएं तो अगर आप लोगों ने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और वैल आइकन ट्रेस कर दीजे जिससे सभी notifications आप तक कहुंचते रहे तो थैंक यू बने रहिए आपके अपने चैनल सब्सक्राइब के चाथ तर रहिए रहुआ कर दो डशक्तवद्टर तो हEMAँ नहीं किया ह hé